हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल BC Centre में। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि Semester 6 का अब Video nhi aayega, बहुत गलत हो रहा है। आखिर क्या है रीज़न, ठीक है। और हम आप लोगों से बढ़ करके नहीं है, जितने भी सारे हमारे सब्सक्राइबर हैं अगर वो जो कहेंगे वो मुझे मानना है, ये मेरा अधिकार है कि जितने मेरे सब्सक्राइबर हैं उनका मानना है मेरे को। तो अगर आप बोलोगे कि Semester 6 का Video बना दीजिए तो मैं तो बना दूंगा, ठीक है, क्योंकि आप लोग मेरा सब्सक्राइबर, अगर हम आपके बात नहीं मानेंगे तो फिर हम किसके बात मान सकते हैं। तो हम आपके बात मानेंगे, ये बात को हम मानते हैं, लेकिन हम ऐसा क्यों कह रहे हैं कि Semester 6 का Video अब नहीं बनेगा, ठीक है, ऐसा क्या रीज़न है, ठीक है। और अगर आप लोग बोलोगे तभी मैं इस वीडियो, अ, अगला Video बनाऊंगा, नहीं तो नहीं बनाऊंगा, ठीक है। लेकिन पहले रीज़न सुने आप लोग, ठीक है। आप सभी को पता होगा कि जब स्टार्ट हुआ था आप लोगों को 24 मार्च से ही आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया था, ठीक है। 24 मार्च से आप लोगों का एग्ज़ाम स्टार्ट हो गया था और 24 मार्च से एग्ज़ाम स्टार्ट होने के बाद हम आप लोगों के लिए रात दिन एक कर दिए थे, ठीक है। आप लोगों के लिए मैंने Video बनाया और 11 का और 12 का, DSE 1 का, DSE 2 का। आपके पास ज़्यादा समय भी नहीं था क्योंकि 24 तारीख से स्टार्ट था, 31 तारीख को एग्ज़ाम ख़त्म था। आपके पास मात्र 6 दिन का में सारा एग्ज़ाम ख़त्म कर दिया गया है। 6 दिन में सारा एग्ज़ाम आपका ख़त्म कर दिया गया है। हम आप लोगों के लिए रात दिन एक कर दिया। बहुत लोगों ने कमेंट किया कि सर आप एग्ज़ाम जब बहुत नज़दीक आ गया, यानी कि 9 बजे एग्ज़ाम है तो आप सुबह बनाते हैं Video. तो भाई मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर मैं चाहता ना तो हमको पता है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स लोग मेरे Video को देखने के लिए रेडी हैं, और हम अगर किसी भी तरीक़ा से Video बना देंगे जो नहीं भी समझ में आएगा ना, अगर हम गूगल से भी देख करके कोई भी किताबी से देख करके हम डायरेक्ट अगर बुक किताब में कॉपी में लिख देंगे ना, तो भी अगर उन लोग देखेंगे ना तो भी मेरा Video पर व्यूज आएगा, मुझे पता था, ठीक है। ऐसा बात नहीं कि उन लोग नहीं देखेंगे, लेकिन मैं चाहता था कुछ ऐसा यूनिक दें जो आप लोगों को रटने की ज़रूरत ना पड़े। अब ऐसा कंडीशन में मुझे दूसरा दूसरा बुक भी देखना पड़ता था, अपना दिमाग लगाना पड़ता था, ठीक है, अलग अलग तरीका का बुक मटेरियल देखना पड़ता था। तो इस सब चीज़ों को देख करके फिर प्लस में ये भी तो देखना पड़ता था ना कि पिछले साल कैसा क्वेश्चन पूछा गया, नहीं पूछा गया। आप लोगों को वही क्वेश्चन तो बताना था ना जो एग्जाम में भी आएंगे। तो आंसर लिखने में, एग्जाम को क्वेश्चन को सेलेक्ट करने में कम से कम एक क्वेश्चन पर 4 से 5 घंटा का समय लग जाता था। आप लोगों को विश्वास नहीं होगा, ठीक है, 4 से 5 घंटा का समय लग जाता था। और मैं दिन रात आप ही लोग लोगों के लिए काम कर रहा था। अब बहुत सारे लोगों को मैं उस टाइम मैसेज पर, जो व्हाट्सएप पे मैसेज किया था वहाँ भी रिप्लाई नहीं दे पा रहा था, और आज यूट्यूब में भी जो रिप्लाई किए, अ, मैसेज किए उसका भी मैंने रिप्लाई नहीं दे पाया। रीज़न था, अगर मैं उधर रिप्लाई दे देता, एक मिनट उधर ख़राब कर देता तो हमारा इधर सारा चीज़ें रुक जाता। तो हम आप लोगों के लिए मैंने क्या किया, सारा कुछ कंप्लीट करते गए। इसी तरीके से मैंने कभी सोया नहीं था। बहुत सारे स्टूडेंट्स लोगों को मैंने बताया भी था कि मैं रात भर जगा हुआ, ठीक है, आप लोगों को मैंने Video में भी बताया था। तो मैंने आप लोगों को 6 दिन में समझ सकते हो ए, एक आंसर का चार चार पेज में लिखना कितना, अगर एक, अ, क्वेश्चन का एक पेज होता ना तो मैं 1-2 घंटा में कंप्लीट कर देता।
ठीक है। और ये हमारा ग्रेजुएशन लेवल का होता है, कुछ यूनिक बताना पड़ता है, हर एक पॉइंट को सोच समझ करके लिखना पड़ता है, तो समय बहुत ज़्यादा चल चुका था, ठीक है। तो मैंने किसी न किसी तरीके से आप लोगों को core 11, core 12, D S C 1, D S C 2 मैंने कंप्लीट कर दिया और मैंने जो जो क्वेश्चन बताया था वही क्वेश्चन आया था, ठीक है। ऐसा नहीं था कि मैंने जो क्वेश्चन नहीं बताया वो नहीं आया हो, वो क्वेश्चन पक्का आया ही था। और आप लोगों को बहुत सारे लोगों ने जो अच्छा से पढ़ के गया था उन लोगों का एग्जाम अच्छा ही गया होगा, मुझे विश्वास है, ठीक है। और मैं बात ये बताना चाह रहा हूँ कि मैंने किसी न किसी तरीके से आप लोगों को मैंने ख़त्म कर दिया सारा एग्ज़ाम, मतलब दिन रात जग करके मैंने ये कर दिया। अब आप लोगों को पता हो कि मैंने आप लोगों को एक हेल्प मांगी थी कि मेरे यूट्यूब चैनल से आप लोगों को कितना हेल्प मिला, कृपया करके आप मुझे एक वीडियो क्लिप के द्वारा मुझे बताएँ। लेकिन ऐसा कोई भी स्टूडेंट्स ने मेरे पास नहीं सेंड किया। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स थे दस, आ, लगता है दस या बारह ऐसा कुछ थे जो मेरे पास सेंड किए हैं, बाकी स्टूडेंट्स नहीं सेंड किए हैं। मेरे से तीन हज़ार स्टूडेंट्स जुड़े हुए हैं, जबकि उसमें से दस या बारह स्टूडेंट्स लोग ही ने मेरे पास वीडियो क्लिप सेंड किया है। तो यहाँ से थोड़ा सा तो दुख होता है दोस्त कि मैंने इतना लोगों के लिए किया और जब मैंने एक छोटा सा हेल्प मांगा जिस जिसमें मैंने ये बोला कि एक वीडियो क्लिप आपको सेंड करना है और बताना है, ठीक है, कि मेरा यूट्यूब चैनल से कितना आपको हेल्प मिला। क्योंकि देखिए हर एक यूट्यूबर का भी अगर वीडियो बनाता है ना तो उनका कुछ लक्ष्य होता है, वो अपना भी कुछ नाम कमाना चाहता है, ठीक है। ऐसा बात नहीं होता है कि बस उसको मतलब पैसों से ही मतलब होता है, ठीक है। दिन रात एक करने का मतलब यही होता है। चलो ठीक है, मैं मानता हूँ वहाँ तक सारे लोगों ने वीडियो नहीं भेज पाया क्योंकि बहुत सारे लोग काम में बिजी होते हैं, बहुत सारे लोगों को वीडियो बनाना पसंद नहीं होता है, चलो वहाँ तो कोई दिक्कत नहीं। फिर मैंने ये देखा कि जैसे Semester 6 का 5 का वीडियो एग्जाम कंप्लीट हो गया, सारे लोग जो मेरे पास तीन तीन व्हाट्सएप ग्रुप चलते थे, तीन तीन, उसमें से सारे लोग रिमूव ले रहे हैं। मैं देख रहा हूँ कि रिमूव ले रहे हैं, ठीक है। तो आखिर रीज़न क्या रिमूव लेने का, मतलब हमें ये अब समझ में आ रहा है शायद कि अब जितने भी स्टूडेंट्स हैं शायद अब उन लोग Semester 6 का नहीं पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, या तो उनको Semester 5 से मतलब था, क्योंकि सारे लोग व्हाट्सएप से क्या कर रहे हैं, रिमूव कर रहे हैं। और आप सभी को पता हो कि व्हाट्सएप पे ज़्यादा क्राउड भी नहीं है, मैंने यहाँ पे ओनली मैसेज कर रखा है, ठीक है, कि वहाँ पे सिर्फ हम ही भेज सकते हैं और भी कोई स्टूडेंट्स का अलाउड नहीं किया है, तो वहाँ पे तो कोई ज़्यादा उन लोग को उलझन भी नहीं होता हो कि बार बार मैसेज ही आ रहा है, फिर भी उन लोग रिमूव ले रहे हैं, ठीक है। तो इससे थोड़ा सा तो दुख होगा ना कि रिमूव ले रहे हैं, मतलब काम उन लोगों ने ले लिया अपना और फिर अब वो लोग रिमूव ले रहे हैं। ऐसा क्या रीज़न है, क्या दिक्कत होगी उन लोगों को जो रिमूव ले रहे हैं? मेरा बताया हुआ क्वेश्चन नहीं आया, या तो फिर ग्रुप में उन लोगों को रहना बिल्कुल मतलब परेशान लग रहा है, आखिर रीज़न क्या है, ठीक है। तो ये सब चीज़ें सुन करके और देख करके ना बहुत ज़्यादा मतलब बोलते हैं ना जैसे डीमोटिवेट, वैसे होते हैं डीमोटिवेट। आप लोगों ने इतना अच्छा अच्छा कमेंट किया था ना, तो मैं रात भर जग करके वीडियो बनाता था, आप लोगों से मोटिवेट मिलता था। लेकिन अभी जो सिचुएशन चल रहा है ना उससे हमको डीमोटिवेट होना पड़ रहा है, ठीक है। खैर कोई दिक्कत नहीं, मैं आप लोग को, आप लोग मेरा सब्सक्राइबर हैं, आप लोग मैं अपना भाई बहन की जैसे मानता हूँ, ठीक है। तो आप लोग जो कहोगे वो मैं तो करने के लिए तैयार हूँ। तो आप लोगों आप क्या कहते हो, अगर दस भी लोग कमेंट करते हैं कि नहीं सर आप Semester 6 का वीडियो स्टार्ट कीजिए, तो मैं दस स्टूडेंट्स के लिए भी Semester 6 का वीडियो आज ही स्टार्ट कर दूंगा। बस दस स्टूडेंट्स का मैं आ, मतलब सहमति मांग रहा हूँ, ठीक है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हाँ सर Semester 6 का वीडियो बनाइए, हम देखने के लिए तैयार हैं। मात्र दस स्टूडेंट, दस अगर भी कमेंट आ जाता है ना तो हम Semester 6 का वीडियो आज ही स्टार्ट कर देंगे। लेकिन अगर दस भी कमेंट नहीं आता है तो फिर हम क्या समझेंगे कि दस भी स्टूडेंट्स मेरे वीडियो को देखने के लिए तैयार नहीं है, ठीक है। तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ मात्र दस स्टूडेंट्स मेरे वीडियो पर क्या करें, कमेंट करें कि हाँ मैं अगला वीडियो देखने वाला हूँ। तो मैं आज से ही वीडियो इसका स्टार्ट कर दूंगा, syllabus वगैरह सारा क्वेश्चन बनाना स्टार्ट कर दूंगा, आपको कोई बुक वगैरह की जरूरत नहीं।